सवाल नम्बर एक, अगर एक आदमी की छे भाई हैं और हर भाई के छे भाई हैं तो कुल कितने भाई हैं? सही जबाब होगा, साथ भाई सवाल नम्बर दूसरा, ऐसा कौन सा देश हैं जिसके सीमा को चौदा देशों ने घेरा हुआ है? सही जबाब होगा, चीन देश सवाल नम्बर दूसरा, हाल ही में किस राजिस सरकार ने युवाओं को व्यवसाइक उध्यम शुरू करने के लिए स्वयम योजना शुरू की है? चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए सही जबाब होगा, असम राजिस सरकार ने सवाल नम्बर चार, किस बलड ग्रुप वाले लोगों को कोरोना वारस नहीं होता था? सही जबाब होगा, ओ बलड ग्रुप वाले लोगों को सवाल नम्बर पांच, दूद का पीलापन किस कारण से होता है? सही जबाब होगा कैरोटीन नामक प्रोटीन के कारण सवाल नमबर 6 2021 किसी स्वी में लोग सभा की अध्यक्ष कौन है? सही जबाब होगा ओम बिडला सवाल नमबर 7 सूरज किस देश में सबसे पहले डूबता है? सही जबाब हो जाएगा न्यूजिलेंग देश में सवाल नमबर 8 शरीर के कौन से अंग पर चोट लगने पर जल ठीक हो जाता है? सही जबाब हो जाएगा जीब सवाल नमबर 9 हैदरबाद में चार मीनार का निर्मान तसने कराया था सही जबाब होगा कुली, कुतुब, शाह ने सवाल नमबर 10 बांग्लादेश की मुद्रा क्या है? सही जबाब होगा टका सवाल नमबर 11 विश्व में कितने प्रकार की साप पाए जाते हैं? सही जबाब होगा तीन हजार से अधिक प्रजातिया हैं सवाल नमबर 12 दुनिया का सबसे पुराना खेल कौन सा है? सही जबाब होगा पोलो खेल सवाल नमबर 13 पोलो खेल ते समय किस भारतिय बादशाह की मृत्य हुई थी? सही जबाब होगा कुट्टु बुद्धि नयवक की मृत्य हुई थी? सवाल नमबर 14 भारत की सबसे बड़ी नौकरी कौन सी है? इस सवाल का जबाबा कमेंट सेक्षन में बताइए सवाल नमबर 15 स्वाल मंदिर भारत की किस राज्य में स्थित है? सही जबाब होगा पंजाब राज्य में सवाल नमबर 16 भारत में राष्ट्री एकता दिवस कब मनाया जाता है? सही जबाब होगा 31 अक्टुबर को सवाल नमबर 17 किसी भी व्यक्ति को पुलिस के रफ्तार करती है तो उस समय उस व्यक्ति को क्या बताना जरूरी होता है? सही जबाब होगा उस व्यक्ति का जुर्म सवाल नमबर 18 सोरे के प्रकाश से हमें कौन सी विटामिन मिलती है? सही जबाब होगा विटामिन D सच जबाब होगा विटामिन D